हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? होपफुली आप सब अच्छे होंगे। सो uh, एक नया दिन और एक नए वीडियो के साथ मैं Ameeya आपके साथ uh, इस वीडियो में जुड़ रहा हूँ। सो, इस वीडियो में मैं बेसिकली बजट प्लानिंग के बारे में बात करूँगा कि आप अगर थाईलैंड जा रहे हो तो आपका कितना खर्चा होने वाला है, सो that कि आप जब प्लान कर रहे हैं तो आपको एक व्यू रहे कि एग्जैक्टली कितने खर्चे होने वाले हैं। डेफिनेटली आगे पीछे तो होता रहता है travelling budgets, but at least आपको एक uh, पता चल जाएगा, there is something as an milestone, आपको पता रहेगा कि हाँ यही ये that is what we can target. So hopefully आप मेरे अदर videos देख रहे हैं और आपको पसंद आ रहा होगा। So let's get started. So सबसे पहले uh, किसी भी ट्रैवल में आप जब स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे बड़ा बिगर चंक आपका फ़्लाइट्स में खर्चा होता है। किसी भी not just Thailand, किसी भी आप कंट्री में टूर करने जा रहे हो तो सबसे ज़्यादा खर्चीला काम होता है उसके flights, to and fro flights book करना सबसे कॉस्टली होता है। तो अगर आप सोच रहे हो कि आप थाईलैंड जाना चाहते हो तो मेरे हिसाब से सबसे पहले आप डिसाइड कर लो कि कब जाने वाले हो, और जनरली जितना हो सके दो वीज़ा इन अराइवल है और अभी कोविड पोस्ट कोविड कोई भी रेस्ट्रिक्शन है, आप कल भी चाहोगे तो जा सकते हो। बट फिर भी मैं आपको ये सलाह दूंगा कि एक वन और टू मंथ्स के पहले आप प्लान कर लो, सो that आपको फ़्लाइट्स के प्राइस ईजी रहेंगे। अदरवाइज आपको थोड़ा ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा फ़्लाइट्स में, बट it's okay, sometimes आपको छुट्टियां मिलती नहीं है, अचानक से कुछ छुट्टियां आपको मिल गई हैं, आप जाना चाहते हो डेफिनेटली जा सकते, बट नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में आपको बेटर होगा एक और दो महीने पहले आप प्लान करो। सो, अगर आप ये शीट, यहाँ पर एक मैं शीट लगाया हूँ, अगर आप ये प्लानिंग शीट देखोगे राइट, वहाँ पर दो चीज़ें हैं। एक आ, पहला मैंने एक डिटेल्स दिया है जो है मिनिमम, मतलब उतना तो रहेगा, और एक रहता है मैक्सिमम और the peak price. So flights में अगर आप देखोगे राइट, दस हज़ार के अंदर आपको फ्लाइट्स पड़ेंगे, ठीक है। जनरली पीक सीजन अभी स्टार्ट होने वाला है, from November till February end तक चलेगा, तो अभी मिनिमम फ्लाइट प्राइस आपको दस हज़ार मिलेंगे, बट डिपेंड करता है India के किस कोने से आप जा रहे हो थाईलैंड। डेफिनेटली अगर आप कोलकाता से जा रहे हो तो थोड़ा इजी पड़ेगा, आप अगर मेरे जैसे मुंबई से जा रहे हो या दिल्ली से जा रहे हो तो थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा, वो तो ऑब्वियस चीज़ें है। सो बट ऑफ सीजन में अगर आप जा रहे हो, जब मान लो ऐसा टूरिस्टिक सीजन नहीं है, जैसे मैंने अभी आपको बोला नवंबर से लेते फरवरी तक, तो जनरली प्राइस कम रहता है, इवन सात हज़ार से प्राइस स्टार्ट हो जाता है। तो आ, इस सब के लिए मैं बोलूँगा एक वेबसाइट और एक पोर्टल है कॉल्ड स्काई स्कैनर, हो सके तो उस पर आप एक बार मार के देखना। वहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे पोर्टल्स के डिटेल्स आ जाते हैं, आप इजीली जान सकते हो। अदरवाइज आप मेक माई ट्रिप, अगोडा, यात्रा डॉट कॉम, बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पर आप जाकर इंडिविजुअली चेक करना पड़ेगा। इससे अच्छा स्काई स्कैनर में आप डाल दो और आप देख लो कि कौन से पोर्टल में कितना प्राइसिंग आ रहा है in terms of flights. So ये रहा फ्लाइट्स। सो मिनिमम आपको दस हज़ार पड़ेंगे और मैक्सिमम आपको तेरह हज़ार तक पड़ जाएंगे। सो ये सब डिटेल्स जो मैं दे रहा हूँ राइट, ये सभी प्राइसेस अभी मैं जो एंड में बोल रहा हूँ ये I N R में है। जहाँ पर बात है वहाँ पर मैंने बी लिखा हुआ है और कन्वर्सन रेट मैंने टू पॉइंट टू का यूज़ किया हुआ है अगर आप टॉप में देखेंगे। और मैं ये पाँच डे फाइव डे टूर्स के लिए मैं डिटेल्स दे रहा हूँ। सो, जहाँ पर बहुत सारी डिटेल्स में मैं इंटू फाइव कर रहा हूँ, आप अगर देखोगे इस शीट में, is basically per day इतना है into five. So five days is what I am. So one person five days in Thailand is what I am calculating, ठीक है। So next bigger chunk is hotel. So definitely, but hotel में सबसे अच्छी बात क्या है कि आपके हाथ पे है, it depends on you. So generally travellers किस तरीके के रहते हैं, बैकपैकर्स भी हो सकते हैं और कभी कभी क्या होता है फैमिली के साथ आप जा रहे हो या कपल्स घूमने जा रहे हो या फिर फ्रेंड्स घूमने जा रहे हो। सो डेफिनेटली ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के जगह में कितने पैसे में रहना चाहते हो। बट अगर आप देखेंगे यहाँ पर मैंने दो कैटेगरी बनाया है। जो मिनिमम कैटेगरी मैंने बनाया है वो एक डिसेंट होटल आपके लिए रहेगा इन ए प्राइम लोकेशन, जो कि आपको अराउंड चौदह सौ रुपये per day without breakfast cost करेगा, which is equally good in terms of India के स्टैंडर्ड से भी बहुत सही रहता है। चौदह सौ रुपये पैसे के हिसाब से आपको होटल मिलेगा। और दूसरा होता है, मान लो आप थोड़े से हाई एंड होटल जाना चाहते हो, मान लो बजट आपका थोड़ा सा ज़्यादा है, so you can go definitely really good hotels at budget of two thousand per day. So basically चौदह सौ मिनिमम रहेगा, जिसमें आप आराम से रह के पाँच दिन आ जाओगे, आपको कोई भी रिग्रेट नहीं होगा। और दो हज़ार रुपये जो आपका है वो तो बहुत ही अच्छा रहेगा। सो चौदह सौ से लेके दो हज़ार, सो चौदह सौ के हिसाब से पाँच दिन का आपको सात हज़ार पड़ जाएगा और दो हज़ार के हिसाब से दस हज़ार पड़ जाएगा। So this is what the hotel price will be. Okay, so now comes the next thing is the food. So food अगर देखोगे, मैं यहाँ पर डिनर, लंच और ब्रेकफास्ट और अदर सबको मिला के मैंने एक अप्रोक्स मेरा जितना खर्चा हो रहा था मैंने देखा, उस हिसाब से मैंने लिखा है। सो पाँच सौ बात मिनिमम पकड़ लो per day, okay, into five converting to Indian rupees will be around पाँच हज़ार पाँच सौ, मतलब ग्यारह सौ रुपये पर डे आप खर्चा कर लोगे, ठीक है। ये मिनिमम है। मैक्सिमम क्या होगा आपका, सेम ये पाँच सौ बात मिनिमम है, मैक्सिमम अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा कर रहे हो, कुछ इधर उधर आपने खा लिया चटर बटर जो भी आप कुछ अलग सा ट्राई करना चाहते हो, तो सात सौ baht per day into five converting to Indian currency सात हज़ार पाँच सौ। सो पाँच हज़ार पाँच सौ से लेकर सात हज़ार पाँच सौ तक आप फूड्स में खर्चा कर लोगे, ठीक है। सो ठीक है, इसके बाद क्या रहता है, लाइक अगर आप पहली बार जा रहे हो, right, there will be a huge cost coming for the next item, that is item number four, which is airport pickup and drop. क्योंकि क्या होता है, बहुत सारी थिंग, जैसे मैं पहली बार गया था bangkok, राइट, मैंने बहुत कुछ रिसर्च करके गया था, फिर भी पहले दिन मैं पहुंचने के बाद थोड़ा टायर्ड फील हुआ तो मैंने ग्रैब ले लिया। सो जनरली ये रहता है। So this is also be occurring a good amount of money in your travel. So airport pickup drop, अगर आप पहला चीज़ देखोगे जो मिनिमम है वो बेसिकली अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर रहे हो, मेट्रोज और अदर यूज़ कर रहे हो, तो जनरली सौ बात में आपका काम हो जाएगा। एक बार जाना एक बार आना इंटू टू, सो चार सौ पचास रुपये मिनिमम आपके खर्चे होंगे। मैक्सिमम आप अगर ग्रैब ऐसा कुछ कर रहे हो तो चार सौ रुपये तो पकड़ ही लो, एक बार का ग्रैब का खर्चा रहेगा। Into two converting to Indian currency सत्रह सौ से अठारह सौ रुपये आपके खर्चे होंगे, ठीक है। तो ये हो गया एयरपोर्ट पिकअप एंड ड्रॉप। फिर नेक्स्ट, आप हर दिन ट्रैवल तो करोगे विद इन the city, कहीं भी अगर अट्रैक्शन देखने जा रहे हो, घूमने जा रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, राइट, आप डेफिनेटली उसमें स्पेंड करोगे। सो, अगर एक कॉलम देखोगे, उस कॉलम में मैंने क्या लिखा हुआ है कि सिटी ट्रैवल दो तरीके से मैं देख रहा हूँ। एक मैंने जो मेट्रो लिखा है, मेट्रो और आपके लोकल जो भी ट्रांसपोर्ट है अगर वो यूज कर रहे हो, एक सौ पचास बात आप ले लो पर डे का, into five converting to Indian currency सोलह सौ के करीब आपका खर्चा हो जाएगा पांच दिन का ट्रैवलिंग करना विद इन the city. अगर आप कभी कभी क्या होता है मेट्रो यूज नहीं कर पा रहे हो, कुछ ऐसे जगह पे हो जहां पर आपको ग्रैब यूज करना पड़ रहा है, तो ग्रैब श्योर आपका कॉस्टली रहेगा। तो चार सौ बात पर डे का into five converting to Indian currency चार हजार चार सौ रुपये के करीब आपका खर्चे हो जाएंगे। सो ये है विद इन सिटी ट्रैवल, क्योंकि आप टूरिस्ट आए हो तो ऑब्वियसली आप ट्रैवल करोगे, बट आप अगर इस चीज में अपना पैसा बचाना चाहते हो तो जितना हो सके मेट्रो या फिर पब्लिक कन्वीनियंस जो भी है ट्रांसपोर्ट आप यूज करो, ठीक है। उसके बाद रहेगा, आप घूमने तो आए हो तो डेफिनेटली टूरिस्टिक अट्रैक्शंस घूमोगे, तो टूरिस्टिक अट्रैक्शन के लिए visa fee, sorry touristic attraction के लिए टिकट फी रहेगा, because being a foreigner आपको टिकट पे करना पड़ेगा, उसका जो भी एंट्री फी है। सो एंट्री फी में मैं मिनिमम दो हज़ार बात रखा हूँ, क्योंकि हर भी जिस किसी भी अट्रैक्शन में जाओगे पाँच सौ बात तो आपको रहेगा, तो इंटू फोर, चार मैं पकड़ लिया हूँ, पाँच दिन में आप चार जगह तो घूमोगे, तो उस हिसाब से आपका वो इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करते हुए चार हजार पाँच सौ रुपये हो गया।
ठीक है। लास्ट लास्ट तो वो जो फी है उसको आप कम ही नहीं कर सकते, वो वीज़ा फी है, राइट। सो वीज़ा फी दो तरीके का, मिनिमम मैंने दो हज़ार बात रखा है जो कि आपका नेचुरल सॉरी नॉर्मल एंट्री रहेगा चार हज़ार चार सौ इंडियन करेंसी में, और अगर प्रायोरिटी में आप गए तो दो हज़ार दो सौ which is चार हज़ार आठ सौ रुपये, ठीक है। सो ये रहा basically from point one to point seven आपके क्या क्या खर्चे रहेंगे, ठीक है। अभी ये शीट पे आते हैं। ये शीट बेसिकली क्या कर रहा है, sum total of all those points. तो सम टोटल करके आप अगर देखोगे ना तो मिनिमम आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड खर्चा होने वाला है फॉर वन पर्सन, ठीक है। और मैक्सिमम कहां तक जाएगा, साठ हजार तक। तो फोर्टी फाइव से लेकर सिक्सटी थाउजेंड तक आप स्पेंड करोगे। साठ हजार मतलब दिल खोल के आप घूम रहे हो तब आप साठ हजार इनकर करोगे, आपका खर्चा साठ हजार के करीब रह जाएगा। मिनिमम अगर आप जाके खाली आराम से घूम फिर के ठीक ठाक से आ रहे हो तो फोर्टी फाइव थाउजेंड समझ लो, ठीक है। अभी उसके नीचे मैंने एक पॉइंट्स डाला है, फोर्टी फाइव थाउजेंड डेफिनेटली आपको थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा क्योंकि ज़्यादा हो रहा है, बट आप अगर बैकपैकर हो राइट तो आराम से आप होटल्स में भी आप कट कर सकते हो। बेसिकली बहुत सारे मैंने देखा था होटल, जैसे मैंने आपको बोला मिनिमम बारह सौ का मैंने लिया था होटल, राइट, स्टार्ट में जब मैंने आपको दिखाया। तो आप अगर बैकपैकर हो, आपको बहुत सारी कंट्रीज देखने का मन है, तो डेफिनेटली होटल में आप क्यों खर्चा करोगे। सिंगल हो, आपको सिर्फ सिंगल बेड चाहिए, थोड़ा सा ए सी होना चाहिए, एक कंफर्टेबल वॉशरूम मिल जाए तो आपको काम हो गया। तो उस सब केस में आप हॉस्टल देख सकते हो। और हॉस्टल मैंने बहुत चीप देखा था थाईलैंड में, पाँच सौ रुपये पर डे, पाँच सौ रुपये। तो यहाँ पर आप स्ट्रेट अवे आपके पाँच से छः हज़ार रुपये बचा लिए, ठीक है। आराम से पाँच दिन के लिए आप आराम से यहाँ पर पाँच से छः हज़ार रुपये खर्चा बचा लेंगे। सो अगर आप बैकपैकर हो, अगर आप होटल छोड़ के हॉस्टल जा पा रहे हो तो चालीस हज़ार से कम में आप कर ही लोगे। बाकी मैक्सिमम अगर आप वेल प्लान कर पा रहे हो या फिर किसी में कोई प्रोमो कोड के साथ अगर आप फ्लाइट्स को इजीली बुक कर पा रहे हो कम प्राइस में, then definitely thirty to thirty five thousand में भी आप मैनेज कर लोगे थाईलैंड के पाँच दिन का टूर। बट अगर आप एक नेचुरल आप एक नॉर्मल बंदे हो जो ज़्यादा मतलब हॉस्पॉस में रहना नहीं चाहता है, ऑफिस से छुट्टी लेके घूमने जा रहा है, तो बेसिकली आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड खर्चा रहेगा। अगर आप थोड़े से पॉकेट ढीला करना चाहते हो और आपको लगता है नहीं यार जा रहे हैं तो साल में एक ही बार जा रहे हैं, थोड़ा खर्चा कर लेते हैं, तो और पंद्रह हज़ार खर्चा होगा, साठ हज़ार साठ हज़ार से ज़्यादा आपका खर्चा होगा ही नहीं। तो this is what the thing. So minimum backpackers के लिए आराम से थर्टी फाइव टू फोर्टी में आप कम कर लोगे, इजीली कर लोगे बैकपैकर्स। और मान लो दोस्त के साथ जा रहे हो या फिर आपके पत्नी के साथ जा रहे हो, बट आप लोग बहुत ज़्यादा लाविश रहना नहीं चाहते हो, तो फोर्टी फाइव में आराम से पर पर्सन हो जाएगा। अगर आप थोड़ा सा हायर स्टैंडर्ड होटल्स में रहना चाहते हो, थोड़ा सा आ, मतलब समझ रहे हो, थोड़ा सा अच्छा बिताना चाहते हो आपका टूर, तो सिक्सटी के तक चला जाएगा। So that is all. So एक्चुअली मुझे पता है जब मैं इस थाईलैंड सीरीज स्टार्ट कर रहा था, मैंने प्लानिंग दिया सबसे पहले, उसके बाद टिप्स दिए, सब देने के बाद ओबियस क्वेश्चन सबका वही आ रहा था कि what about budget, because मैं अभी रिसेंटली वापस आया हूँ तो मुझे पता है कि what exactly prevailing, क्या वहाँ पर खर्चे हो रहे हैं, क्या ऑन ग्राउंड है। सो, मैं सोचा इसमें एक वीडियो बना लेता हूँ सो that आप लोगों को ईजी रहेगा। अगर आप सोच रहे हो for next six months Thailand जाने के लिए तो इसी के आसपास ही आपके खर्चे होने वाले हैं। सो I hope ये आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आप अगर प्लानिंग कर रहे हो तो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा। There may be others things bits and pieces जो आप खर्चा करोगे जो कि प्रोबेबली इस लिस्ट में ना रहे, बट that happens. तो इसीलिए मैंने बोला जब भी मैं एक प्लान दे रहा हूँ उसमें plus minus five ten के रख ही लो, because वो डिपेंड करता है आपके मूड के हिसाब से, आपके इंटरेस्ट के हिसाब से, तो थोड़ा इधर उधर तो हो ही जाता है। That's all friends, I think uh, this is what I wanted to tell. So thanks a lot for your time and bye bye.